Hello dear friends, welcome to the channel. So आज का वीडियो हमारा सीरीज़ का लास्ट लेक्चर है। आज के बाद हमारा मतलब सीरीज़ का थ्योरी कंसेप्ट एंड हो जाएगा और मैं एक प्रॉब्लम सेशन या दो प्रॉब्लम सेशन में सारी चीज़ों को ख़त्म करूँगी। तो चलिए आज जो remaining Abel's test, Dirichlet test बचे हैं वो कर देते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा रिजल्ट क्या है, let A N be any series, any series of arbitrary terms and series Bn is bounded, BTD means bounded, if series AN is absolutely convergent. इससे प्रीवियस लेक्चर में मैंने what is absolutely convergent, conditionally convergent करवा रखा है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो then आप वो जाके पहले देख लो, फिर ये वीडियो पे आओ, नहीं तो फिर ये चीज़ें आपको क्लियर नहीं हो पाएंगी और आगे के प्रूफ्स भी आपको समझ में नहीं आएगा। Okay, then series A N B N is absolutely convergent. Okay, तो हमारा रिजल्ट यही बोलता है कि एक मैंने सीरीज़ लिया ए एन, कोई सा भी सीरीज़ ले लो आर्बिट्रेरी टर्म्स का, मतलब पॉजिटिव नेगेटिव जैसा साइन हो उससे हमें दिक्कत नहीं है। And B N is bounded, एक मैंने सीक्वेंस लिया बी एन जो बाउंडेड है, if series A N is absolutely convergent, अगर मेरा series A N absolutely convergent है, this implies, अ, जो series A N into B N जो बनेगा वो एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट होगा। ये रिजल्ट आप याद कर सकते हो। अगर आपको प्रूफ चाहिए तो मैं प्रूफ भी दे रही हूँ। ओके, तो चलिए प्रूफ करते हैं इसको। ओके, हमारा क्या है, एस एन, एस एन मैंने लेट किया S O P S of series A N. मैंने क्या लेट किया, मेरा जो S O P S of series A N है वो मैंने एस एन लिया। तो एस एन को मैं क्या लिख सकती हूँ, देखो सीरीज ए एन क्या है मेरा, series A N is absolutely convergent. Absolutely convergent है मतलब मैं कैसे लिख सकती हूँ, और एस ओ पी एस का कंसेप्ट आपको लेक्चर के फर्स्ट वीडियो पे मिल जाएगा, क्योंकि अभी वो चीज़ें मैं फिर से डिस्कस करूँगी तो मुझे बहुत टाइम देना पड़ेगा। तो अगर आपको S O P S sequence of partial sums अगर आपको जानना है तो आप फर्स्ट लेक्चर पे जाओ सीरीज़ के और जाके देख लो, तो आपको पता लग जाएगा। तो C S O P S, S O P S of A N convergent है, ओके, कन्वर्जेंट है मतलब क्या बोल सकती हूँ कि मेरा A one plus A two plus A N क्या है मेरा, कन्वर्जेंट है, okay, is convergent, is B S O P S of A N, एक minute, B S O P S of series A N, okay, ये मॉड सीरीज ए एन मुझे एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट गिवन है, तो मैं लिख सकती हूँ ना कन्वर्जेंट, यहाँ पे आप ब्रैकेट में एब्सोल्यूट कर लो। तो सीरीज ए एन क्या है मेरा, एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है, तो मैं एस एन को लिख सकती हूँ mod A one plus mod A two plus mod A N, ये S O P S of series A N है, ये मुझे गिवन है कि ये कन्वर्जेंट है, एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट। और टी एन मैंने एक डिफाइन किया जो कि A N into B N, तो ये किस टाइप का बनेगा, ये मेरा बनेगा A one B one plus A two B two plus A N B N, okay. ये क्या है मेरा, मैंने टी एन डिफाइन किया, मैंने लेट, मैंने डिफाइन किया, ओके, यहाँ पर डिफाइन लिख देती हूँ, डिफाइन टी एन, मैंने टी एन को डिफाइन किया ऐसे, ओके। और देखो क्योंकि B N is bounded, B N is bounded मुझे पता है, तो बी एन का वैल्यू सम के से छोटा होगा for all N belongs to natural number. अगर बी एन बाउंडेड है तो मैं लिख सकती हूँ। तो इस सीरीज को देखो, यहाँ पे अब आते हैं, अ, अब देखिए यहाँ पे T N minus S M, T N minus T M, okay, T N minus T N minus T M क्या कर सकते हो, अगर मैं लिखूं ऐसे यहाँ पे लिखूंगी a one b one plus a two b two and here n is greater than or equal to m. Okay, uh, a n m भी टर्म्स आएगा क्योंकि n बड़ा a m b m plus a n b n का मोड। ओके, माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे, uh, a one b one plus, sorry यहाँ पे ब्रैकेट दे दो, ओके ब्रैकेट दे दो तो प्लस यहाँ पे a two b two plus and a m b m. Okay, तो एज ये नेगेटिव है तो कुछ टर्म्स मेरे कैंसिल हो जाएंगे। तो देखो यहाँ पे ये क्या हो गया मेरा, यहाँ से मैं लिख सकती हूँ a m plus one b m plus one plus a m plus two b m plus two, okay, and so on a n b n, मेरे पास ये बचा। अब चलते हैं, बी एन मेरा बाउंडेड है, ओके। अच्छा, mod a n b n को मैं क्या लिख सकती हूँ, यहाँ पे मॉड है, is equal to mod a n into mod b n. तो यहाँ पे वैसे ही देखिए, यहाँ पे मैं लिख सकती हूँ ए एम प्लस वन का mod into b m plus one का मॉड, यहाँ पे भी मॉड है, okay, plus a m plus two का mod into b m plus two का मॉड प्लस ए एन का मॉड इंटू बी एन का मॉड। तो अगर सीरीज मेरा बाउंडेड है, ओके, मेरा बी एन बाउंडेड है, that means b n is sum k से छोटा होगा, ओके, मैंने तो ये बता रखा ना कि बी एन सम के से छोटा होगा, तो इससे मैं लिख सकती हूँ के times a m plus one का mod plus a m plus two का मॉड प्लस ए एन का मॉड, ओके, ये तो लिख सकती हूँ मैं। तो इसे आइए देखते हैं, अब आ जाते हैं यहाँ पे, which is less than or equal to k times mod S n minus mod S m, ये लिख सकती हूँ। आप देखो एस एम क्या हो गया मेरा, एस एम हो गया, एस एन हो गया mod a one plus mod a two and mod a n, okay, और एन जो है मेरा एम से बड़ा है, एस एम क्या हो जाएगा मेरा, ई वन का मॉड, ई टू का मॉड एंड ई एम का mod. S N minus S M जब मैं लिखूंगी तो मेरे पास आ जाएगा ए एम प्लस वन का मॉड, ए एम प्लस टू का मॉड एंड ए एन का मॉड। ओके, तो ये इसे मैं लिख सकती हूँ ना, ये यही तो सीरीज एक्चुअल में ये जो है मेरा यही है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया मॉड एस एन, यहाँ पे मॉड लगा लो, mod S N minus mod S M. Okay, तो, अ, ये टर्म मेरा लेस देन एप्सिलॉन होगा क्योंकि कॉची, ये कुछ कॉची टाइप दिख रहा है ना, S N minus S M, और ए एन क्या है, देखिए ऑलरेडी मुझे ए एन एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट बोला है। अगर एक सीरीज एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट होता है, mod A N is absolutely convergent, तो देखिए एक चीज मैंने यहाँ पे रॉन्ग लिख दिया। ओके, और देखो यहाँ पे mod a n is absolutely convergent, that means mod a n is convergent. अगर मॉड ए एन कन्वर्जेंट है तो उसका N H S O P S भी कन्वर्जेंट होगा और एस एम भी कन्वर्जेंट होगा, और अगर उनका डिफरेंस मैं ले लूँ एस ओ पी एस का, वो भी कन्वर्जेंट होगा। मतलब उसके डिफरेंस को मैं लेस देन एप्सिलॉन लिख सकती हूँ ना, क्योंकि मुझे एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट के for all N M greater than और इक्वल टू एन। ओके, एन मेरा एम से बड़ा है। तो अब देखो यहाँ से मैं बोल सकती हूँ ये जो टी एन था, मैंने क्या लिया था, मैंने लिया था टी एन, मैंने दिखा दिया टी एन क्या है, वो लेस देन एप्सिलॉन है। दैट मीन्स अब क्या मैं बोल सकती हूँ कि T N is convergent. T N convergent का मतलब क्या हुआ, टी एन का एस ओ पी एस कन्वर्जेंट होगा, एस ओ पी एस कन्वर्जेंट होगा। ओके, अगर टी एन कन्वर्जेंट है तो टी एन का एस ओ पी एस भी कन्वर्जेंट होगा। अच्छा, तो मैंने टी एन को क्या लिया था, टी एन को मैंने डिफाइन किया था ना mod N into mod B N, mod N B N मैंने डिफाइन किया था, तो मॉड एन बी एन को mod of A N into mod of B N लिख सकती हूँ। तो यहाँ से लिख देती हूँ ए एन बी एन का मॉड, ये मुझे क्या मिला, कन्वर्जेंट मिला। दैट मीन्स इसे लिख सकती हूँ series a N into series B N is convergent. Okay, यहाँ से क्या बोल सकती हूँ कि मुझे मिला, अ, यहाँ से मैं बोल सकती हूँ कि series a N B N is absolutely convergent. अगर मैं मॉड लगाऊंगी तो बस कन्वर्जेंट बोलूंगी, अगर फंक्शन एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है तो a N B N is absolutely convergent, और यही मुझे प्रूफ करना था और ये मेरा प्रूफ हो गया। ओके, अगर आपको कहीं पर दिक्कत आए तो फिर से मैं रिकॉल करा देती हूँ। चलिए देखते हैं। ए एन एक सीरीज है पॉजिटिव आर्बिट्रेट आर्बिट्ररी टर्म्स का, मतलब आर्बिट्ररी टर्म्स सीरीज मैंने बता रखा है, अगर आपने नहीं देखा वो आप जाके देख लो एक बारी। तो देखो यहाँ पे सीरीज ऑफ आर्बिट्ररी टर्म्स है और बी एन मेरा बाउंडेड है। अगर इफ अगर सीरीज एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है तो मो sorry series A N B N मेरा एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट होगा। अगर सीरीज एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है that means series मेरा कन्वर्जेंट है। ओके, सीरीज कन्वर्जेंट है तो एस ओ पी एस भी कन्वर्जेंट होगा, तो मैंने एस ओ पी एस ले लिया। अच्छा, एस एन को मैं कैसे डिफाइन कर सकती हूँ? एस, एस एन ए एन का एस ओ पी एस है, ए एन एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है, तो मैं उसे mod A one mod A two mod A N जो लिख दी सीरीज का एस ओ पी एस। अच्छा, मैंने टी एन डिफाइन किया A N into B N, मैंने क्या डिफाइन किया, यहाँ पे आप मॉड लगा लो, okay, mod A N into B N. Okay, तो देखो यहाँ से मुझे मिला A one B one A two B two A N B N. Okay, और ये तो मुझे थोड़ा बाद में बताना चाहिए, ये चीज़ मैं अभी स्किप कर रही हूँ। तो मैंने T M minus T M define किया, ओके, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मैं कॉची दिखा दूँ। ओके, अगर मैं इसे लेस देन एप्सिलॉन देखा दिखा दूँ तो टी एन मुझे क्या मिल जाएगा, कॉची मिल जाएगा। कॉची मिलते ही मैं, मैं कन्वर्जेंट दिखा सकती हूँ। मैंने आपको कॉची का भी कंसेप्ट बता रखा कि अगर एक सीरीज कॉची होता है तो वो कन्वर्जेंट होता है। तो मैंने यहाँ से क्या किया, T M mine T N minus T M minus करा दिया, तो मेरे पास क्या बचा, चलिए देखते हैं। मेरे पास यही बचा कि इतना ही मेरा बचा है। अब देखते क्या कर सकते हैं। ओके, अब देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया, मैंने ये किया कि ए एन, मैंने A M plus one into B M plus one का मोड को सेपरेट कर दिया। ओके, सेपरेट कर दिया तो एज हमें पता है कि बी एन बाउंडेड है तो वो सम के से बाउंडेड है। मैंने बाउंडेड का डेफिनेशन भी बता रखा है, तो मैंने दिखा दिया कि ये मैंने के लिखा है और यहाँ पे ब्रैकेट है, थोड़ा क्लियरली विजुअलाइज नहीं हो रहा, ये के है। ओके, ये के है, यहाँ से ब्रैकेट स्टार्ट है। तो मैंने दिखा दिया कि ये जो टर्म है के into mod S N minus mod S M से छोटा है। अच्छा, सीरीज कन्वर्जेंट है, that means वो कॉची है। कॉची होने का मतलब मैं दिखा सकती हूँ कि which is less than epsilon. Okay, आप ये चीज़ ऐसे मत लिखो, ऐसे कर लो, यहाँ पे अ, अ, ऐसे लिख सकते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे के इंटू यहाँ पे क्या हो जाएगा S N minus S M. As mod का प्रॉपर्टी होता है कि mod A N minus mod B N is less than और equal to mod A N minus B N. Okay, तो ये लिख सकती हूँ। तो as series S A N convergent है तो S N minus S M क्या होगा, कॉची बनेगा, तो which is less than epsilon, मुझे यहाँ से पता लग गया। अच्छा, ये लेस देन एप्सिलॉन मिला तो मैं क्या बोल सकती हूँ कि T M minus T N यहाँ पे T N minus T M का mod less than epsilon, that means T N is Cauchy. मुझे क्या मिला, टी एन क्या मिल गया, कॉची। कॉची मिलते ही टी एन इज कन्वर्जेंट मुझे मिल गया। As T N is convergent तो टी एन का एस ओ पी एस भी कन्वर्जेंट होगा। टी एन का एस ओ पी एस मैंने क्या लिया था, A N into B N, A N into B N convergent हो गया। अच्छा, मैंने ए एन बी एन को ए वन ए एन का मॉड इंटू बी एन का मॉड लिख सकती हूँ, ये कन्वर्जेंट। तो मुझे यहाँ से क्या मिल गया, ये पेज का भी बहुत प्रॉब्लम है, ओके। तो देखिए यहाँ पे मुझे ये मिला, तो उसके बाद आप देख सकते हो A N B N is absolutely convergent, ये मेरा प्रूफ हो गया। अब चलते हैं Abel's Test पे। Abel's Test जो मैं करवाऊंगी थोड़ा इसका, इस रिजल्ट का यूज होगा। तो Abel's Test पे आते हैं। मेरा Abel's Test बोलता है let series A N be any arbitrary, any arbitrary series of real number. Okay, A N क्या है मेरा, arbitrary series of real number है, and B N is monotone, monotonic and bounded. Okay, and bounded. अच्छा, ये चीज़ मैं आपको बताऊंगी। If series A N is convergent, this implies series A N B N is convergent. Okay, तो देखिए यहाँ से, अ, ए एन एक आर्बिट्ररी टर्म सीरीज है, पॉजिटिव हो नेगेटिव हो जो भी हो, ओके, आर्बिट्ररी टर्म सीरीज है ऑफ रियल नंबर, किसका, रियल नंबर का, एंड बी एन जो है वो मोनोटोनिक एंड बाउंडेड। मैंने ये थ्योरम करा रखा है कि अगर एक सीक्वेंस मोनोटोनिक एंड बाउंडेड है प्लस बाउंडेड, ये इम्प्लाई क्या करता है, कन्वर्जेंट। मतलब मुझे B N convergent sequence given है और A N arbitrary term series है। अगर ए एन इज कन्वर्जेंट तो एन बी एन कन्वर्जेंट है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रूफ को। हम्म, प्रूफ करते हैं। ओके, हमें क्या गिवन है, series A N is convergent. Okay, series A N convergent, that means S O P S convergent, A one plus A two and A N is convergent. S O P S convergent होता है। और गिवन क्या है, B N is monotonic and bounded. Okay, ये क्या है, मोनोटोनिक बाउंडेड, तो यहाँ से मैं इम्प्लाई कर सकती हूँ बी एन इज कन्वर्जेंट। ओके, अच्छा अब मैं फिर से Abel's Test जैसा ही लगा रही हूँ। ओके, देखिए मैं डिफाइन किया मैंने टी एन, टी एन मैंने डिफाइन किया A N into B N. इसे क्या लिख सकती हूँ, A one B one, A two B two, A three B three and A N B N. Okay, अच्छा ए वन को मैं एस वन बी वन लिख सकती हूँ। एस वन मैंने बता रखा है, अगर आप वीडियो नहीं देखे तो आपको बहुत दिक्कत होगा। एस वन होगा मेरा ए वन, एस टू होगा A one plus A two, S three क्या हो जाएगा मेरा A one plus A two plus A three. Okay, A two को क्या मैं लिख सकती हूँ, S two minus S one into B two. इसे क्या मैं लिख सकती हूँ, S three minus S two into B three and S N को मैं लिख सकती हूँ S N minus S N minus one into B N. Okay, इसका इसका अगर मैं डिफरेंस निकाल लूँ ये ए वन आएगा, इसका इसका डिफरेंस निकाल लूँ ये ए टू आएगा, इसका इसका डिफरेंस निकाल लूँ ये ए थ्री आएगा एंड इसका इसका डिफरेंस निकाल लूँ तो ए, ए एन आएगा। ओके, यहाँ पे थ्री मैंने लिखा है, यहाँ पे एन आएगा। ओके, तो चलिए देखते हैं मैं क्या करती हूँ, जहाँ पे एस बी वन एस, देखिए यहाँ पे एस वन एस वन है, पास में ले आती हूँ। ओके, तो एस वन को अगर मैं लाई तो मुझे मिला B one minus B two. आप ब्रैकेट को खोल लेना, then पास में ले आना, मैं अरेंज कर रही हूँ just. Okay, S two B two minus B three and S N B N minus B N, sorry B N minus B N plus one, okay, plus S N into B N plus one, यही मिलेगा मुझे। तो चलिए मैं, अ, B one, B one minus B two को डी वन डिफाइन करती हूँ, तो मैं इसे लिख सकती हूँ S one D one, S two D two and S N D N. Okay, मुझे ये मिल गया। तो अब मुझे क्या शो करना है, अब मुझे शो करना है कि टी एन मेरा कन्वर्जेंट है, मुझे ये शो करना है ना। तो क्या मैं बोल सकती हूँ ये जो है S O P S of T N है, टी एन कन्वर्जेंट मुझे शो करना है, तो मैं अगर इसे कन्वर्जेंट दिखा दूँ, एस ओ पी एस ये अगर कन्वर्जेंट दिखा दूँ तो मेरा काम डन है। ओके, अब देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो एस एन जो है, एस एन जो है वो मेरा बाउंडेड है। क्यों? क्योंकि एज ए एन कन्वर्जेंट मुझे गिवन है तो एस एन भी मेरा कन्वर्जेंट है, ये मुझे पता है। कन्वर्जेंट होने से मैं बाउंडेड इम्प्लाई कर सकती हूँ, तो ये एस एन मेरा बाउंडेड हो गया। ओके, अब मुझे क्या दिखाना, सीरीज डी एन इज, अच्छा मैं जो रिजल्ट करवाई वहाँ पे एक सीक्वेंस मुझे बाउंडेड था, और अगर एक एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट हो रहा था ए एन, अगर एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट मैं दिखा दूँ तो ए एन बी एन मेरा कन्वर्जेंट हो जा रहा था। तो अगर यहाँ पे डी एन को एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट मैं शो कर दूँ then my proof is done. Okay, तो चलिए अब प्रूफ करते हैं कि डी एन मेरा एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है। तो सीरीज डी एन इसे शो करना है absolutely convergent, okay, and S N is bounded. तो इसे शो कैसे करेंगे, डी एन को मैं क्या लिख सकती हूँ, डी एन को सीरीज डी एन को अगर मुझे एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट दिखाना है तो लिख सकती हूँ डी वन का मॉड प्लस डी टू का mod plus and mod D N. Okay, ये लिख सकती हूँ कन्वर्जेंट। अच्छा, डी वन को मैं क्या लिख सकती हूँ, मैंने डी वन क्या लिया, लेट किया था, डी वन को B, B one minus B two, D two को मैंने डिफाइन किया था B two minus B three. Okay, तो देखिए यहाँ पे D one minus D two को मैं लिख सकती, डी वन का मॉड को लिख सकती हूँ B one minus B two, D two को लिख सकती हूँ B two minus B three, okay minus B three, and D N को लिख सकती हूँ D N minus B N minus B N plus one. As ये सेम है मैं कैंसिल कर सकती हूँ, ये इससे पहले वाले टर्म से कब कट जाएगा, B one minus B N plus one. As N is tending to infinity ये मेरा बी वन पे कन्वर्ज कर जाएगा। ओके, ये एक फाइनाइट क्वांटिटी पे जाएगा as convergent. B N, B N तो मुझे कन्वर्जेंट गिवन है तो ये भी एक कन्वर्ज करेगा फाइनाइट वैल्यू, तो ये बी एन पे गया। That means मुझे क्या मिला, D N is absolutely convergent मुझे मिल गया ना, और एस एन मुझे बाउंडेड मिल गया। That means S N into D N क्या मिला मुझे, कन्वर्जेंट। That means मुझे क्या मिला, A N into B N is convergent. Okay, दिखा यहाँ पे रिजल्ट का कैसे यूज हुआ। तो अगर रिजल्ट आप प्रूव कर चुके हैं, मतलब टर्म्स आपको क्लियर है कि एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट क्या बोलते हैं, एस ओ पी एस किसको बोलते हैं, तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो लास्ट टेस्ट है Dirichlet test. My statement is let Sn is the SOPS of series AN, okay, and Bn is monotone and converges to 0. उसके बाद if Sn is bounded, this implies AN Bn is convergent. Okay, तो मेरा Dirichlet test का स्टेटमेंट है, अगर S N, अ, S N का S O P S है, S N S O P S of A N है और B N monotone converges to zero, मतलब बी एन मेरा कन्वर्जेस टू ज़ीरो है। अगर मैं दिखा दूं एस एन इज बाउंडेड तो क्या हो जाएगा, ए एन बी एन मेरा कन्वर्जेंट हो जाएगा। ओके, अगर आप, अगर आपको प्रूफ चाहिए तो सेम ये पिछले जैसा ही प्रूफ है, इसमें कुछ नया नहीं है। अ, जैसे कि Abel's Test में मैंने प्रूफ कराया, चलिए फिर भी प्रूफ करा देते हैं आपकी तसल्ली के लिए, क्योंकि कॉलेज students को प्रूफ की नीड बहुत ज़्यादा होती है। एस एन क्या है मेरा, A one A two and A N. Okay, मैंने टी एन डिफाइन किया। टी एन क्या है मेरा, S O P S of A N B N. Okay, तो ये क्या कर सकती हूँ, सीरीज टी एन आप लिखो, इसका एस ओ पी एस अगर मैं लूँ तो क्या हो जाएगा, A one B one plus A two B two plus A N B N. Okay, तो टी एन को मैं क्या लिख सकती हूँ, A one into B one minus B two. Okay, sorry यहाँ पे ए वन नहीं होगा, एस वन होगा। जैसे कि वहाँ पे मैंने एस वन डिफाइन किया था ना इसके लिए, एक मिनट, इसके लिए S one B one plus S two minus S one B two plus B N minus B N plus one into B N. Okay, sorry S S S, यहाँ पे एस है, थोड़ा थोड़ा में कंफ्यूजन हो जाता है। तो इसे मैं क्या लिख सकती हूँ, S one into B one minus B two plus S two into B two minus B three and S N into B N minus B N plus one and S N into B N plus one. Okay, तो इसके बाद मैं डी एन क्या है मेरा, इसे मैं डी एन लिख सकती हूँ, S one D one, S two D two and S N S N D N. यहाँ पे मैं सेकेंडली डिफाइन नहीं कर रही हूँ चीज़ें। ओके, तो अगर यहाँ पे एस एन, देखिए यहाँ पे आपको series A N convergent given है, तो क्या होगा, अ, उसका एस ऑफ पी एस क्या हो जाएगा, एक मिनट, हाँ तो देखिए यहाँ पे सीरीज ए एन क्या है मेरा, कन्वर्जेंट है, that means S N मेरा कन्वर्जेंट है, that means S N मेरा बाउंडेड है। अब बचा डी एन, डी एन क्या हो गया मेरा, डी एन को अगर मैं लिखूँ तो mod D one mod D two mod D one plus mod D two plus mod D N. तो डी वन को मैं लिख सकती हूँ B one minus B two plus B two minus B three and B N minus B N plus one. तो ये सारे कैंसिल हो जाएंगे, बचा मेरा B N minus B N plus one. Okay, तो मेरा बी एन जो है वो क-, अ, कन्वर्जेंट है तो बाउंडेड हो जाएगा, तो ये यहाँ पे बी वन है, ये एक फाइनाइट वैल्यू पे जाएगा तो ये बी वन पे कन्वर्ज कर जाएगा। Limit n is tending to infinity, अ, ये बी वन पे नहीं जीरो पे जाएगा एज डेफिनाइट लिमिट, कोई सा भी वैल्यू बी, बी वन कोई सा भी फाइनाइट वैल्यू पे ही जाएगा ये। ओके, तो, तो यहाँ से देखिए एस एन मुझे क्या मिल गया, एस एन मेरा बाउंडेड है, डी एन मुझे एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट मिला, तो उससे मैं क्या बोल सकती हूँ, S N into D N मेरा एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट हो जाएगा। एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट होते ही S N into D N मेरा कन्वर्जेंट हो जाएगा।
That means क्या हो गया, अगर S n into D n absolutely convergent है तो क्या मैं बोल सकती हूँ, A n into B n जो है सीरीज वो मेरा कन्वर्जेंट होगा। ये तीनों रिजल्ट्स का प्रूव हो गया। ओके, मैं एक एक एग्जांपल्स दे करके ये वीडियो एंड करूँगी ना, ताकि लोग बोर ना हो जाए, बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता है जिस दिन थ्योरी डिस्कस हो। प्रूफ्स मेनली थोड़ा भारी होता है students के लिए। तो चलिए एक एग्जांपल लेते हैं Abel's Test का। एग्जाम्पल, एक सीरीज है minus one to the power n plus one, okay, divided by n log n, n log n. ये एक सीरीज है, आपको लगाना है Abel's Test. अब आप क्या कर सकते हो, देखो यहाँ से, अ, आप लाइबनिज़ टेस्ट लगा सकते हो, वो तो मुझे पता है। देखिए यहाँ पे minus one to the power n plus one divided by n, ये देखिए ये क्या है मेरा बाउंडेड है। ओके, और ये जो सीरीज है वन बाई लॉग एन, ये डिक्रीजिंग है एंड कन्वर्जेस टू ज़ीरो है। ओके, ये डिक्रीजिंग है एंड कन्वर्जेस टू ज़ीरो है और ये बाउंडेड है, तो A n into B n क्या होगा मेरा bound, sorry converge, absolutely convergent हो जाएगा। एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट होते ही ये मेरा क्या हो गया, कन्वर्जेंट बाय Abel's Test. किस टेस्ट है, Abel's Test. Abel's Test. आप इसे Drichlet's Test से भी दिखा सकते हो, क्योंकि मोनोटोनिक डिक्रीजिंग या कन्वर्जेस टू ज़ीरो है। ओके, दोनों एक्चुअली Drichlet's Test मेन है, Abel's Test उसका एप्लीकेशन है, तो that's why आप ये यूज़ कर सकते हो। एंड सेकेंड एग्जाम्पल जो कि मैं ड्रिचले के लिए देने वाली हूँ, minus one to the power n plus one divided by root n. तो यहाँ पे जो सीरीज ए एन है वन बाई रूट एन है, okay, one by root n है, डिक्रीजिंग है एंड कन्वर्जेस टू, सॉरी गलत मैं बोलती, बी एन मुझे सीक्वेंस लेना है, सीरीज नहीं। हाँ, ये मेरा सीक्वेंस है, मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग मतलब one, one by root two, one by root three and so on, one by root n, इस टाइप के टर्म्स आएंगे। तो ये कन्वर्ज करेगा ज़ीरो पे। ए एन मेरा बाउंडेड है, ये क्या है मेरा बाउंडेड है। एज Abel's Test में हमने पढ़ा है कि अगर एक monotone decreasing and converges to zero है, सेकंड मेरा बाउंडेड है ए एन, तो मैं क्या बोल सकती हूँ, ए एन बी एन मेरा कन्वर्जेंट होगा। ओके, यहाँ पे आप ये चीज़ मैंने थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया है, अ, यहाँ पे देखो आप यहाँ पे सीरीज नहीं होगा, ये सीक्वेंस होगा। ओके, सीक्वेंस, क्योंकि Abel's Test का फर्स्ट होता है कि एक सीरीज जो है सीक्वेंस बाउंडेड होना चाहिए, सीरीज मेरा कन्वर्जेंट होना चाहिए और बी एन जो है वो बाउंडेड होना चाहिए। बी एन बाउंडेड है क्योंकि ये जीरो पे कन्वर्ज कर रहा है, दैट मीन्स ये बाउंडेड भी है, एज बाउंडेड और ये कन्वर्जेंट है, तो ये दोनों मेरा एक फाइनाइट वैल्यू पे कन्वर्ज करेगा। ओके, तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ आप लाइक किया करो वीडियो को और कमेंट करो, और हमें वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलेगा। अगर आप लाइक ही नहीं करोगे तो फिर हम कैसे आपके लिए अच्छे वीडियो, अच्छे कंटेंट्स ला सक-, लाएंगे। तो अगर आप देख रहे हो तो अपना रेस्पॉन्स ज़रूर से दिया करो ताकि हमें मोटिवेशन आ पाए। Thanks For Watching.